हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel free education by PK Mehta में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैथ के कुछ इंपॉर्टेंट रीजनिंग के बारे में। रीजनिंग से हमारा तात्पर्य यह है कि DICE के बारे में, ठीक है। DICE, DICE का मतलब होता है पासा। जैसा कि प्रश्न है मैंने कि नीचे दिए गए पासे के तीन प्रारूप दिए हुए, एक, दो और तीन। इस पासे में दो के विपरीत फलक कौन सा होगा, यानी कि पूछ रहा है कि दो के विपरीत वाले सतह पे कौन सा अंक होगा। क्लियर है। इस प्रश्न को सॉल्व करने से पहले आप लोगों को मैं आप लोगों को DICE यानी पासा का कुछ बेसिक फंडा बताने वाला हूँ, ठीक है। देखिएगा, जो DICE होता है हम लोग का पासा, DICE, DICE क्या बोलते हैं उसको, पासा बोलते हैं हम लोग का, ठीक है। पासा ये जो होता है आप लोग का सामान्यतः दो प्रकार का होता है आपका, ठीक है। DICE कितने प्रकार होता है, दो प्रकार का। एक होता है हम लोग क्या, general, general dice, general dice. एक होता है आप लोग का स्टैंडर्ड DICE. कौन सा, स्टैंडर्ड DICE, स्टैंडर्ड DICE, ठीक है। जनरल DICE का मतलब होता है हम लोग का साधारण पासा। कौन सा पासा, साधारण पासा, ठीक है। दूसरा होता हम लोग कौन, ये होता है हम लोग का मानक पासा, मानक पासा, क्लियर है। हालांकि इसके बारे में वीडियो पहले ही बना चुका हूँ, डिटेल में आप लोग जाकर देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। समझेंगे हम लोग साधारण पासा और मानक पासा के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, एक DICE बनाते हैं हम लोग। अब देखिएगा DICE कैसे बनाता है आप लोग। DICE आप लोग बनाने के लिए आपको एक षष्ठभुज की बनाने पड़ेंगे। षष्ठभुज के साथ दो भुजा हो गए, तीन, चार, पाँच और छः। और इसमें करना है कि आपको एक वाई बनाना है, वाई। बस आपका DICE बनकर तैयार है। DICE में कुछ नंबर लेता हूँ, दो, तीन और चार, ठीक है। एक और DICE मैं बनाता हूँ आप लोगों को, तीन, चार, पाँच और छः भुजा हो गया आपका। इसमें करना क्या आपको वाई बनाना है सिंपल, ठीक है। इसमें मैं आप लोग कुछ नंबर लेता हूँ, दो हो गए, चार हो गए और आपका मान लेता हूँ मैं इसको कर लेता हूँ आपको तीन, चलो तीन भैया मैं तीन कर लेता हूँ, ठीक है। सेम हो जाएगा आपका। तो ये मान लो मैं करता हूँ पाँच, दो, चार और पाँच, ठीक है। अब बात करेंगे इन दोनों में कौन सा जो है कौन पासा है, मानक पासा कौन है और साधारण पासा कौन है। देखिएगा जो साधारण पासा होता है ना, साधारण पासा, इसको पहचानने का एक सिंपल सा फंडा होता है। वो क्या होता है, देखिएगा किसी भी पासे में आपको तीन फलक यानी कि तीन सतह आपको दिखाई देंगे, एक दो तीन, सभी में। अब बाकी जो तीन होते हैं वो क्या होते हैं, छिप जाते हैं। वो क्या होते हैं, छिप जाते हैं। तो जो साधारण पासा होता है आपका, इसको पहचानने का सिंपल फंडा क्या होता है, इन तीनों सतहों में, इन तीनों फलकों के किसी भी दो फलक को जोड़ करके अगर आपका अंक सात बन रहा हो, कितना, सात, तो उसको बोलेंगे क्या, साधारण पासा। फॉर एग्जाम्पल इसमें क्या है, दो प्लस का चार कितने होते हैं आपका, छः होते हैं। दो प्लस का चार कितने होते हैं, छः होते हैं। ठीक है, आपको सात बनना है। दो प्लस का तीन कितने होते हैं, पाँच। तीन प्लस अगर चार करते हैं तो कितना होता है, सात। यानी कि किसी भी दो सतह को जोड़ने के बाद, किसी भी दो सतह को जोड़ने के बाद आपका सात बनना चाहिए। अगर आपका यहाँ पे तीन प्लस का चार को जोड़ने के बाद सात बन गया, तुम्हारा साधारण पासा कहेंगे। इस वाले पासे की बात करेंगे, इसमें क्या दो प्लस का पाँच कितना हो गया, सात। तो ये भी क्या होगा हम लोग का, साधारण पासा हो जाएगा। कौन सा पासा, ये भी साधारण पासा हो जाएगा। ठीक है, साधारण पासा। लेकिन अगर वही बात करें मानक पासा का, तो उसके भी देखते हैं हम लोग। हम लोग एक डायग्राम बनाएंगे, षष्ठभुज बनाएंगे पहले, उसके बाद एक वाई लिखने। ठीक है, यहाँ पे मैं लिखता हूँ आपको तीन, यहाँ पे लिखता हूँ आप लोग को पाँच, और यहाँ पे लिखता हूँ आप लोग को एक। ठीक है, अब देखिएगा इसके भी किसी दो सतह को आप जोड़िए, तीन प्लस का पाँच कितने होते हैं आपका, इसको जोड़ेंगे तो आपस में कितना होगा हम लोग का, आठ हो जाएगा। इसको जोड़ेंगे कितना होगा हम लोग का, चार, यहाँ पे जोड़ेंगे कितना होगा, छः। क्या आपका सात बना? नहीं। याद रहे दो ही सतह आपको जोड़ने हैं, तीन को नहीं जोड़ना आप लोग को। ठीक है, दो ही सतह को किसी तीन दो सतह को आप जोड़ें और सात बनाइए। अगर सात बन गया तो बोलेंगे क्या, साधारण पासा। अगर सात नहीं बना तो बोलेंगे क्या, मानक पासा। क्लियर? ये कौन सा पासा हो जाएगा हम लोग का, ये हो जाएगा मानक पासा। ये बेसिक चीज़ आप लोगों को याद होनी चाहिए। ठीक है, जब तक आप पासे के बारे में जानकारी नहीं लेंगे कि कौन सा पासा है, तब तक आपसे प्रश्न नहीं बनेगा। अब बारी आती है प्रश्न कैसा पूछेगा, तो प्रश्न पूछेगा आपके पास कुछ DICE दिए रहेंगे। मान लीजिए हमने एक प्रश्न लिया, क्या एक हमने DICE बना लिया आप लोग का पासा। ठीक है, पासा, इस पासे को हम लेते हैं मानक पासा के रूप में। तीन हो गया आपका, दो हो गया और एक हो गया। इसको आप किसी भी दो सतह को जोड़िए, सात नहीं बन रहा है। तो सबसे पहले बात करें कौन सा पासा है, तो हमारा ये मानक पासा हो जाएगा, मानक पासा। ठीक है, अब प्रश्न पूछेगा कि इसमें तीन के विपरीत, तीन के विपरीत कौन सा अंक होगा, तीन के विपरीत कौन सा अंक होगा, कौन सा पासा हमारा मानक। देखिएगा इस वाले पासा की बात करें मानक पासा की, तो मानक पासा में जिस भी संख्या का विपरीत पूछेगा, यहाँ पे तीन पूछ रहा है, तो करना कुछ नहीं आपको, तीन में ऐसा कौन सा अंक जोड़ेंगे कि सात बन जाएगा, या फिर आप सिंपली सात में से इस तीन को करेंगे माइनस, तो कितना हुआ चार। यानी कि आप कह सकते हैं कि तीन का जो अपोजिट होगा यानी कि चार होगा, और यही क्या होगा इस प्रश्न का आंसर होगा। अगर आपसे पूछ ले इसी पासे में कि एक का विपरीत कौन होगा, तो सात को सात में से आप एक को माइनस करेंगे तो होगा छः। यानी कि अगर साधारण भाषा में कहा जाए तो जो भी अंक का आपका विपरीत पूछेगा उसमें ऐसा कौन सा नंबर आप जोड़ेंगे ताकि वो सात हो जाए। एक की बात करेगा तो एक का अपोजिट लिखेंगे कितना हम लोग छः, क्योंकि छः प्लस एक कितने होते हैं सात, चार प्लस का तीन कितने होते हैं सात। वहीं बात करेगा दो के अपोजिट, तो दो के अपोजिट बोलेंगे पाँच। क्लियर है? ये था हम लोग का मानक पासा का ये ट्रिक था, ठीक है, मानक पासा। अब बात करते हैं थोड़ा हम साधारण पासा की। कौन सा पासा? साधारण पासा। एक हम लोग एक और डायग्राम बनाते हैं पासा का। क्लियर है? चलिए अब यहाँ पे कुछ नंबर देते हैं। साधारण पासा क्या कहता है, किसी दो सतह को जोड़ने के बाद सात बनना चाहिए। हमने क्या किया, यहाँ पे दो लिया, यहाँ पे लिया पाँच और यहाँ पे लिया छः। मान लीजिए पाँच प्लस का दो कितना हो गया सात, तो सात हो गया, तो पासा कौन सा हमारा हो गया, ये साधारण पासा हो जाएगा, ठीक है, साधारण पासा। अब इसमें से प्रश्न पूछ सकता है आपका कि दो के अपोजिट कौन सा अंक होंगे, या फिर छः का विपरीत कौन होगा, या पाँच का विपरीत कौन होगा, आपसे प्रश्न पूछ सकता है। या फिर तीन चार जो यहाँ पे नहीं दिख रहा है उसके बारे में भी पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पूछा दो के विपरीत कौन सा होगा। देखिएगा साधारण पासा में जब भी आपको किसी भी अंक का नंबर पूछे विपरीत में कौन सा अंक होगा, तो सिंपली ध्यान क्या देना आप लोग को, इस तीनों फलकों में कौन ऐसा नंबर जो दिखाई नहीं दे रहा है, तो बोलेंगे इसमें आपका एक दिखाई नहीं दे रहा है हमारा, तीन दिखाई नहीं दे रहा है और चार दिखाई नहीं दे रहा है। तो आप कह सकते हैं कि साधारण पासा में इस दो के विपरीत जो होगा एक, तीन और चार नंबर होगा, यानी तीन हो जाएगा। वहीं बात करेंगे छः, तो छः का अंक विपरीत भी क्या होगा, एक, तीन और चार ही होगा। पाँच के विपरीत क्या होगा, एक, तीन और चार ही होगा। क्यों होगा? क्योंकि इसमें जो अंक दिखाई नहीं दे रहे हैं वही क्या होता है उसके विपरीत वाले सतह का अंक होते हैं। किसमें? साधारण पासा में, ठीक है। और मानक पासा में क्या होता है, उसको सात बनाने पड़ते हैं, जोड़ने के बाद सात बनना चाहिए, वही उसका अंक होगा। क्लियर है? इतना में कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं हम लोग प्रश्नों की तरफ। देखिएगा हमने क्या किया, इससे पहले सिंगल पासे का विपरीतता निकाल लिया, लेकिन अगर आपसे आपको प्रश्न में दो पासे दिए रहे और उससे पूछ दे कि आपको कि, किसी संख्या का विपरीत क्या हुआ, जैसे हमने दो पासा लिया हुआ है, अगर हम बात करेंगे सिंगल में तीन का अपोजिट तो आप बता सकते हैं आसानी से। कैसे? सबसे पहले ध्यान देंगे आप लोग पासा कौन सा है, तो छः प्लस एक कितने होते हैं सात, सात हो जाएगा तो कौन सा पासा हम लोग का ये साधारण पासा हो जाएगा। यहाँ बात करें चार प्लस का तीन सात हो गया, तो ये दोनों के दोनों कौन सा पासा हम लोग का साधारण पासा है। देखिएगा पासे का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है, पासे का पहचानना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज आपका आंसर गलत हो सकता है। ठीक है, तो ये दोनों कौन सा पासा है आपका? साधारण पासा है, यानी कि जनरल DICE है। अब इसमें प्रश्न पूछ सकता है आपका कि इस पासे में तीन के विपरीत कौन सा अंक होगा, तीन के विपरीत कौन सा अंक होगा। अगर हम बात करेंगे इस वाले पासे में तो आप बोल सकते हैं कि साधारण पासा में क्या होता था हम लोग का, तीन के अपोजिट जो अंक दिखाई नहीं देते हैं, जैसे में एक दिखाई नहीं देता आपका पाँच और छः, तो आप बोल सकते हैं एक पाँच और छः। और इसमें बोलेंगे तो बोल सकते हैं आप क्या दो चार और पाँच बोल सकते हैं तीन के अपोजिट। लेकिन यहाँ पे दो गो पासे दिए हुए हैं, दो पासे, और दो पासों की तुलना करके आपको बताना है कि तीन के अपोजिट कौन सा अंक होगा। तो सबसे पहले क्या करना है ऐसे प्रश्नों में आपको कॉमन नंबर ढूंढने होते हैं। कॉमन नंबर यानी कि कौन ऐसा नंबर है जो दोनों पासों में का कॉमन है। देख पा रहे हैं यहाँ भी तीन है हमारा, यहाँ भी क्या है तीन है, ये तीन क्या दोनों में कॉमन है। तो सबसे पहले लिखेंगे हम लोग तीन और तीन, पहले पासे इसके लिए ये तीन, इसके लिए ये तीन लिख लेंगे। ठीक है, अब तीन जहाँ भी मिला आपको कॉमन, वहाँ से आपको घड़ी के दिशा में चलना है। घड़ी की दिशा में आप चाहो तो ऐसे भी चल सकते हो, घड़ी की विपरीत दिशा में कोई अंतर नहीं होगा। लेकिन हाँ, याद रखिए इसमें अगर घड़ी की दिशा में चलेंगे तो इसमें भी क्या करना पड़ेगा, घड़ी की दिशा में ही चलना पड़ेगा आपको। अगर यहाँ पे विपरीत कर चलेंगे तो यहाँ भी क्या होगा, विपरीत आप चल चलना पड़ेगा। ठीक है, तो तीन के बाद कौन सा नंबर आएगा आपका छः, तो लिखेंगे क्या छः। अब छः के बाद कौन सा आएगा आपका एक, तो लिखेंगे एक। ठीक इसी प्रकार बात करेंगे इसमें तीन के बाद कौन सा नंबर होगा दो, तो लिखेंगे दो। दो के बाद कौन सा होगा चार, तो लिखेंगे चार, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या होगा इसमें छः के अपोजिट दो होगा, एक के अपोजिट चार होगा और चार के अपोजिट एक हो जाएगा। लेकिन प्रश्न कह रहा है आपसे कि तीन का विपरीत कौन सा होगा, तीन का, तो तीन का विपरीत आपको तीन दिखाई दे रहा है, लेकिन इसका आंसर नहीं होगा क्योंकि तीन का विपरीत पूछ रहा है। तो देखिएगा इसमें से कौन ऐसा नंबर जो दिखाई नहीं दे रहा है, तीन के विपरीत तीन बिल्कुल नहीं होगा, एक है, दो है, तीन है, चार भी है और पाँच भी है। ठीक है, ऐसे प्रश्न आपको पाँच नंबर आपको कॉमन मिल जाएंगे, एक नंबर के अलावे कौन नंबर आपको नहीं मिला यहाँ पे, पाँच आपको नहीं दिख रहा है, इसमें दिख रहा है आपको पाँच नहीं दिख रहा है। तो आप कह सकते हैं कि तीन का जो विपरीत होगा हम लोग का नंबर कौन सा होगा, तीन के विपरीत पाँच हो जाएगा। क्लियर है। चलिए एक और प्रश्न देखते हैं। ठीक है, एक बनाते हैं हम लोग पासा, ये हो गया हम लोग पासा एक, एक और बनाते हैं हम लोग। चलिए इसको बनाते हैं हम लोग क्या है, एक नंबर लेते हैं, दो लिया मैंने, पाँच लिया और चार लिया। ठीक है, यहाँ अपने क्या, यहाँ पे दो लिया, यहाँ पे मैंने तीन लिया और यहाँ पे हमने चार लिया।
क्लियर है? हमने क्या किया, पहले पासे का ज्ञान लेंगे, पासे कौन सा है। तो पाँच प्लस का दो सात और चार प्लस का तीन कौन सा, सात। दोनों के दोनों कौन सा पासा हो जाएंगे, साधारण पासा। कौन सा, साधारण। इतना तो पता चल गया हमको। अब बात करेंगे इस प्रश्न में कि दो के विपरीत कौन सा अंक हो जाएंगे। चलिए अब देखिएगा ध्यान से, इस वाले प्रश्न में दो अंक क्या है, कॉमन है आपका। दो यहाँ भी है, दो हमारा यहाँ भी है, चार यहाँ भी है और चार हमारा यहाँ भी है। ठीक है, दोनों अंक क्या है, कॉमन है। तो सबसे पहले इसमें ध्यान क्या देना है आप लोगों को, इसमें दो के अपोजिट आपका दो ही होगा। दो के अपोजिट क्या होगा हम लोग का, दो हो जाएगा। ठीक है, देखिए अब पहले वाला में क्या था हम लोग का, एक अंक कॉमन था, एक अंक कॉमन था, लेकिन यहाँ पे क्या आपका दो अंक कॉमन हो गया। एक अंक कॉमन होगा तो आप इसको ऐसे लिखेंगे, जब दो अंक कॉमन होगा तो दो के अपोजिट आप देखिएगा इसे, अगर हम दो से बात करेंगे, दो के बाद कौन सा नंबर आएगा, पाँच, तो लिखेंगे क्या हम लोग, देखिएगा दो के बाद कौन सा होगा, पाँच, घड़ी की दिशा में। फिर पाँच के बाद कौन सा होगा, चार, तो लिखेंगे चार। हमने दो नंबर लिया है तो यहाँ भी क्या करेंगे, दो से लेंगे। दो के अपोजिट कौन, दो के बाद कौन सा नंबर आएगा, तीन, तो लिखेंगे यहाँ पे तीन। तीन के बाद कौन सा होगा, चार, सॉरी यहाँ पे दो से शुरू किया, दो लिखना पड़ेगा आपको, दो के अपोजिट दो, और दो के बाद तीन है तो यहाँ पे आपका तीन हो जाएगा। ठीक है, और तीन के बाद कौन सा नंबर होगा, चार, तो लिखेंगे चार। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि चार के अपोजिट चार हो जाएगा हमारा और दो के अपोजिट दो हो जाएगा। देख पा रहे हैं, हमने क्या कहा था कि जो दो नंबर कॉमन आएगा तो दोनों का अपोजिट सेम नंबर हो जाएंगे, दो के अपोजिट दो और चार के अपोजिट चार हो जाएंगे। बाकी जो बच गया संख्या कौन बच गया, चार और तीन बच गया, सॉरी पाँच और तीन बच गया हमारा। तो पाँच के अपोजिट कौन सा नंबर होगा हम लोग का, तीन हो जाएगा। लेकिन लेकिन आपके प्रश्न में क्या करा है कि दो के विपरीत कौन सा अंक होगा, दो का विपरीत, तो दो का विपरीत आपका दो बिल्कुल भी नहीं होगा, दो का विपरीत दो बिल्कुल भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि हमने ट्रिक क्या बताया था कि जो यहाँ पे नंबर नहीं दिख रहा आपको इस वाले प्रश्न में, वही क्या होगा इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे दो, तीन, चार और पाँच आपको दिखाई दे रहे हैं। नंबर कौन सा दिखाई नहीं दे रहा हम लोग का, तो नंबर आप बोल सकते हैं क्या, एक और छः हमारा दिखाई नहीं दे रहे हैं। तो दो के अपोजिट आपका एक और छः हो जाएगा। अगर वही पूछता आपसे कि चार के अपोजिट कौन सा नंबर होगा, तो इसका भी क्या हुआ, एक और छः ही होता, क्योंकि एक और छः के अलावा बाकी सारे नंबर इसमें हैं आपके मौजूद। क्लियर है। अगर पूछता है पाँच के अपोजिट तो बोल सकते हैं तीन, कोई दिक्कत नहीं, आपका आंसर ये होता। क्लियर है। चलिए अब देखते हैं हम लोग तीन वाले पासे में, जो कि हमारा प्रश्न था पहले।
तो हमारा यही प्रश्न था। इसमें आपको तीन पासे दिए हुए हैं और पूछ रहा है दो के विपरीत क्या होगा। देखिएगा जो दो अंक है आपका इसमें भी है, यहाँ भी है और यहाँ भी है। दो के अलावा कौन सा अंक ऐसा जो सभी में फिर कॉमन है? दो के अलावे एक है यहाँ पे जो दोनों में क्या है, कॉमन है। तीन की बात करेंगे, तीन का कॉमन नहीं है, चार भी कॉमन नहीं है, यानी कि दो क्या है अंक तीनों में कॉमन है। तो आपको तीनों में नहीं करने हैं, सबसे पहले आपको दो पासे को कंपेयर करने हैं, यानी कि यहाँ पे एक है और यहाँ पे एक है, तो आप एक से कर सकते हैं या फिर दो से कर सकते हैं। पहले हम एक और दो को कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कि दो अंक यहाँ पे कॉमन है और यहाँ पे क्या है, दो अंक कॉमन है। तो हमने क्या बोला था कि एक के अपोजिट एक हो जाएगा, दो के अपोजिट दो हो जाएगा और पाँच के अपोजिट तीन हो जाएगा। कैसे बोला था हमने? आप किसी को कॉमन नंबर लीजिए, एक को लीजिए और एक को लेंगे तो क्या लिखेंगे, एक से शुरू करेंगे हम लोग, एक, एक के बाद कौन सा होगा तीन, तो लिखेंगे तीन, उसके बाद होगा दो तो दो। इसमें भी करेंगे एक, एक के बाद कौन सा नंबर होगा हम लोग का, एक होगा, एक के बाद पाँच, उसके बाद दो। देखिए आप लोग, एक के बाद एक आया, दो के अपोजिट दो आया और तीन के अपोजिट क्या हो गया हमारा पाँच। अब इस वाले प्रश्न में हम लोग देखेंगे कि दो का प्रश्न पूछ रहा, दो के अपोजिट कौन सा होगा, तो एक दो और पाँच, एक दो तीन और पाँच आपको दिखाई दे रहे हैं, बाकी हम लोग का नंबर दिखाई नहीं दे रहे हैं। कौन कौन, एक चार और छः, यानी कह सकते हैं हम लोग कि दो के अपोजिट होगा आपका चार और छः हो जाएगा। क्लियर है। अब चलते हैं हम लोग तीसरे पासे में। हमने इन दोनों को कंपेयर कर लिया, तो आप यहाँ से या तो इसको या इसको कंपेयर कीजिए या फिर इसको इसको कंपेयर कीजिए, क्योंकि यहाँ भी आपका दो है, यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है, आपका यहाँ भी दो है। आप किसी एक को कंपेयर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। हम क्या करेंगे, इसको कंपेयर करते हैं, दो है तो लिखेंगे क्या हम लोग, दो लिखते हैं यहाँ पे, ठीक है, दो का यहाँ पे दो लिखते हैं, इसका दो, इसका दो हम लोग लिखते हैं यहाँ पे। दो के बाद कौन सा नंबर होगा, एक, फिर क्या होगा पाँच, तो पाँच लिखेंगे। दो के बाद छः और चार होगा, छः और चार, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। इसमें आपका एक नंबर ही कॉमन था, इसलिए आपका दो के अपोजिट दो और एक के अपोजिट पाँच, पाँच के अपोजिट चार आया, सॉरी एक के अपोजिट छः आया और एक पाँच के अपोजिट चार आया। लेकिन पूछ रहा है दो के अपोजिट, तो इसमें दो के अपोजिट में कौन सा नंबर आपको नहीं दिखाई दे रहा है, एक भी है, दो भी है, तीन नहीं है आपका, चार भी है और पाँच भी है। तो इस वाले में आपका दो के अपोजिट नंबर होगा हम लोग का तीन दिखाई नहीं दे रहा है आपको। इसमें देखिए आप एक दो चार पाँच और छः दिखाई दिए, यानी कि तीन अपोजिट आपको नहीं दिखाई दिए, कोई दिक्कत नहीं है। जो हमारा फाइनल निकलेगा हम लोग का, यही हमारा आंसर होगा, दो के अपोजिट तीन हमारा ये फाइनल आंसर होगा। यहाँ जो हमने निकाला था ये दो पासों में निकाला था हमने, ये हमारा फाइनल आंसर नहीं हुआ, फाइनल आंसर हमारा यहाँ पे हुआ दो के अपोजिट में तीन होगा, ठीक है। तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।